Hello guys and welcome back to the video. जैसा कि आप लोग देख सकते हैं एक और बार ROBLOX में आप सभी का स्वागत है गाइस। और आज हम लोग यार यहाँ पर खेलने जा रहे हैं फ्राइडे द थर्टींथ किलर। और यहाँ पर गाइस हम लोगों को ना एक ग्रुप में रिलीज किया जाएगा और हम लोगों को भाई किलर से बचना है। और अभी वोट करने का समय आ गया, चल जल्दी से वोट करते हैं।
फ्रॉस्ट भाई मैं तो बोलता हूँ अपन लोग वाटर ट्रीटमेंट फैसिलिटी जाते हैं भाई।
हाँ हाँ आजा आजा, मेरे को भी यही जाना है। ऑलराइट गाइस, तो हम लोगों ने यहाँ पर अपना मैप वोट कर दिया है और जल्दी ही गाइस अभी डिसाइड होगा कि हम सभी लोगों में से कौन किलर बनने वाला है। और अभी देख सकते हो, कम ऑन, मेरा नाम आजा, मेरा नाम आजा भाई, नहीं एक से बच गया, नहीं तो मेरा नाम आ जाता।
फ्रॉस्ट भाई आप तो बहुत अनलकी निकले।
अबे अनलकी छोड़, इस नाम, इस बंदे का नाम क्या है? डाई फग्गी। भाई डाई फग्गी कैसा नाम होता है? एनीवेज गाइस ये देखने में स्लेंडर मैन टाइप लग रहा है, तो अपन लोग को इससे बचना होगा। एंड ये कहाँ आ गया मैं? ओ भाई बंदे लेट सकते हैं इसके अंदर, मेरे को पता नहीं था गाइस। ओके सो ऐसा लगता है कि किलर हम लोगों को दस सेकंड में पकड़ लेगा गाइस, आई मीन रिलीज हो जाएगा। तो उस समय के खत्म होने के पहले वेल मेक श्योर कि हम लोग यहाँ से निकल जाए। एंड एक्चुअली में मेरे को यार पता नहीं हम लोगों को निकलना चाहिए कि नहीं, बट आई थिंक निकलते हैं। ओके ये गेट खोलो, Slender Man is here. Shit man, exit opens in four minutes. तो गाइस अभी अपन लोग को चार मिनट तक सर्वाइव करना है यहाँ पर। एंड वील सी कि स्लेंडर मैन आता है या फिर स्लेंडर मैन का भूत आता है पकड़ने के लिए।
फ्रॉस्ट भाई स्लेंडर मैन को छोड़ो, मेरे पीछे यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं भाई।
अबे तू जिंदा भी है? ओ, ओ ये कौन है? अबे तू कहां से आया?
ओके।
भाई डरा दिया यार इस बंदे ने। ऑलराइट गाइस, वो लाल हो गया गाइस। लाल होने का मतलब जानते हो, यानी कि किलर आपके आसपास से गया। अबे किसी कोई हम लोगों के जस्ट ऊपर है गाइस, यानी कि अगर मैं किसी तरीके से ऊपर पहुंच गया तो मैं उस बंदे को बचा सकता हूँ।
फ्रॉस्ट भाई क्यों फटी में हाथ डाल रहे हो भाई, आपको पता नहीं है कि अपन लोग को बचना है अभी।
अबे यार तू ऐसे मत बोला कर, अगर हम लोग लोगों की मदद नहीं करेंगे तो सरवाइव कैसे करेंगे यार? तू क्या बात कर रहा है, हम लोगों के पीछे एक मेनियक पड़ा है गाइस, और जितने बंदे यार अपन लोग सरवाइव करके साथ में भाग सके उतना हम लोगों के लिए अच्छा है। सो मैंने यहाँ पर किसी तरीके से वो चेस्ट पड़ा हुआ है, व्हाट? अच्छा अपन लोग चेस्ट भी कलेक्ट कर सकते हैं। Alright guys, so I will make sure कि जितने भी चेस्ट आए अपन लोग वो भी कलेक्ट करेंगे। एंड ये चॉप तो पता नहीं क्या ही कर रहा है। अभी मेरा फर्स्ट फोकस ये है कि अपन लोग यहाँ पे लोगों की मदद करें, लेकिन मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है कि वो बंदा बियॉन्ड हेल्प है। ओए ब्रो मदद चाहिए। ओ शिट, किलर वही है गाइस, स्लेंडर मैन वहीं पे खड़ा है। ओ my god, I am so sorry bro, लेकिन लगता नहीं है कि आज इसकी मदद कर पाएंगे अपन लोग।
फ्रॉस्ट भाई हो गया, हेकड़ी निकल गई आपके, आप तो बहुत फट्टू निकले भाई।
अबे फट्टू नहीं हो भाई, मरना नहीं चाहता मैं। ओके गाइस यहाँ से अभी निकलते हैं। देखो अभी अपन लोग का बैड टाइम चल रहा है, इधर से मैं मदद कर सकता हूँ क्या? एनीवेज मेरे को रिस्क नहीं लेना चाहिए। ऐसा क्यों लग रहा है कि ये स्लेंडर मैन यहीं पर इंतजार कर रहा है? मैन अबे उछलना बंद कर भाई, डराएगा क्या?
आई थिंक वो हम लोगों की मदद मांग रहा था यार। सॉरी ब्रो, माफ कर दिया मेरे को, मेरे पास अभी बचाने का टाइम नहीं है। Alright guys let's go let's go let's go.
Chop की भी मदद करनी हम लोगों को।
फ्रॉस्ट भाई, फ्रॉस्ट भाई मेरे पीछे किलर पड़ गया भाई।
अबे क्या बात कर रहा है? ओ टिपेंसियस सोन, कैसा नाम था भाई इस बंदे का। ऑलराइट तो एक बंदा यहाँ पे मर गया, ये गॉडजिला वाला। I am so sorry, अपन लोग के बगल में ही था यार, आप लोगों को याद होगा गाइस। एंड आई थिंक एक और लड़की भी मर चुकी है जो हम लोगों के साथ थी, यानी कि मेरे साथ जितने लोग थे उनमें से सिर्फ मैं बचाऊं।
फ्रॉस्ट भाई आपका भी टाइम आने ही वाला है ब्रो।
अरे ऐसा क्यों बोल रहा है यार, मेरे को डर लग जाएगा। Okay guys let's go, chest यहाँ पे मिल चुका है और अभी मेरे को किलर दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रहा है। सो एक काम करूं क्या, मैं यहाँ से निकलता हूँ। और भाई अभी कुछ भी हो सकता है, मेरे को ऐसे घूमना नहीं चाहिए यार। ऐसा क्यों लग रहा है गाइस कि मैं अकेला तो शिट किलर पास है, किलर पास है गाइस। ऑल राइट, लगता है ये जब भी लाल हो जाता है तो किलर बहुत पास हो जाता है। मेरे को पता नहीं गाइस अपन लोग कब मर जाए, लेकिन जब तक जिंदा रहूंगा मैं अपनी बेस्ट कोशिश करूंगा। और ये क्या सन ग्लासेस, ओ भाई मैं चीजों को उठा सकता हूँ, नाइस यार। ओ भाई यहाँ पे भी लाल कलर का हो रहा है गाइस सब कुछ। अभी मामला पानी बहुत डिफिकल्ट हो सकता है। कम ऑन यार, एक मिनट और सर्वाइव करना है, I mean one and half minutes, और उसके बाद अपन लोग भाई यहाँ से एस्केप कर पाएंगे। मेरे को लग रहा है एक बंदा और घायल हो गया है guys. Let's go and let's try कि अपन लोग इसको बचा सकते हैं कि नहीं।
फ्रॉस्ट भाई, फ्रॉस्ट भाई मैं ही हूँ, मदद करो ना भाई।
अबे व्हाट, तू किलर के हाथों पकड़ा भी गया भाई, क्या नूब आदमी है।
फ्रॉस्ट भाई मैंने बोला तो था स्लेंडर मैन मेरे ही पीछे लगा हुआ है।
अबे जल्दी अपोजिट साइड आ, उधर मत जा भाई, मैं तेरी मदद कर सकता हूँ, अभी भी टाइम नहीं निकला, जल्दी आ जा। ओके गाइस लगता है हम लोगों को अपने दोस्त को बचाना होगा, जल्दी। यस रिवाइव कर दिया, भाग भाग। अबे हटाओ यार, मेरे को नहीं चाहिए ये सारी चीजें। Alright let's go let's go let's go bro, पीछे मुड़ के मत देखियो।
फ्रॉस्ट भाई मेरे हाथ में चोट लगी है लेकिन मैं फिर भी भागूंगा भाई।
हाँ भागता रही हो, रुकने का सोचियो भी मत तू, जल्दी आजा वेंट के अंदर। ओ शिट, मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है हम लोगों के पीछे किलर है?
फ्रॉस्ट भाई मेरे को भी ऐसा ही लग रहा है, मेरे को उसका शैडो दिखाई दिया भाई।
ऑल राइट यहाँ पे गाइस पहुंच चुके हैं अपन लोग। एंड चॉप तेरा हाथ कैसा है? अबे हाथ छोड़, किलर आ गया, शिट।
फ्रॉस्ट भाई फिर अकेले छोड़ के चले गए मेरे को भाई, यार ऐसे क्यों करते हो?
अबे यार तो मैं भागू नहीं क्या? तू क्या बात कर रहा है, मैं अपने आप को सेक्रीफाइस कर दूं, अगर मैं बच गया तो तेरे को बाद में बचा सकता हूँ। ऑल राइट गाइस चॉप को यहाँ पे फिर से उसने नॉकआउट कर दिया। कम ऑन ब्रो, एक और बार बचाएंगे तेरे को। एंड ये
भाई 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 किलर आ गया, किलर आ गया।
डैम मैन, मैं तो भाई गजब चकमा दे रहा हूँ उस बंदे को यार, I can't believe it guys. अभी जल्दी छुपो, अभी जल्दी छुपो, मेरे को लगा किलर मेरे पीछे है।
फ्रॉस्ट भाई लगता है मेरा गेम दी एंड होने वाला है, आपने मेरी मदद की उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया भाई।
अरे यार चॉप तू इतनी मदद के बाद भी मर गया। एनीवेज गाइस हम लोगों के एग्जिट यहाँ पे बिल्कुल बगल में है, एंड लेट्स गो। यहाँ पर कर लिया मैंने एस्केप और अब टाइम है जल्दी से नेक्स्ट मैच में घुसने का। वैसे चॉप यार एक बात बता, तेरे को दोबारा पकड़ लिया उसने, ठीक है चलो मैं मानता हूँ, लेकिन तीसरी बार कैसे मर गया भाई तू?
फ्रॉस्ट भाई देखो आप नहीं समझोगे भाई, उस बंदे ने मेरे को बहुत मारा भाई, मैं, मैं मतलब भागने के हालत में नहीं था।
अबे मेरे को चक्कू वक्कू मिल रहा है यहाँ पे यार। एनीवेज अपन लोग इसको यहाँ पे क्या करें क्या करें, सेल कर दूं क्या मैं? पता नहीं यार चीजों को और और, और कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा है गाइस। सो एक काम करता हूँ मैं सीधा सेल कर देता हूँ, हटाओ मेरे को पैसा दे दो एंड लेट्स गो। अबे हटाना यार, मेरे को प्रीमियम वीमियम नहीं चाहिए, लेट्स गो यार। दूसरे राउंड में चलते हैं और देखते हैं कि क्या किलर इस बार मेरे को मिल पाता है या फिर नहीं। ओके गाइस मैप चूज करने का समय आ गया है एंड चॉप मैं बोलता हूँ नाइट स्कूल सेलेक्ट करते हैं।
फ्रॉस्ट भाई लेकिन इसका तो पिक्चर भी नहीं दिखाई दे रहा है।
अरे चलना सेलेक्ट कर देते, क्या जा रहा है अपन लोग को। All right guys let's go school में यार मारा मारी करेंगे भूत के साथ और देखते हैं कि क्या भूत के पास इतनी पावर है कि अपन लोग को वो ढूंढ पाए और मार पाए। ओके सेलेक्टिंग किलर हो रहा है गाइस, देखते हैं किसको मिलेगा। अरे यार मेरे नाम के बगल से निकल गया।
फ्रॉस्ट भाई इस बार भी किसी नूब को ही दे दिया इन लोग ने।
अबे कोई बात नहीं, कोई बात नहीं guys, we will make sure कि अपन लोग का भी समय आए। और अभी के लिए फिलहाल ये कौन सा भाई, ये तो मेरे को चक लग रहा है गाइस। चक अगर आप लोगों को पता होगा तो एकदम वही स्किन पहन के आया है। चक भी बहुत खतरनाक कैरेक्टर है, स्लेंडर मैन वगैरह के जैसा। लेकिन गाइस अभी हम लोगों के पास टाइम वेस्ट करने का समय नहीं है, दस सेकंड हर बंदे को मिलते हैं। अबे इतने सारे लोगों चॉप देख, मैं तेरे पीछे हूँ।
फ्रॉस्ट भाई, फ्रॉस्ट भाई मेरे को साथ ले चलो भाई, अब मेरे को अंधेरा से डर लगता है ब्रो।
अरे मेरे को भी लगता है भाई, काम कर, यहाँ पे बहुत सारे लोग भाग रहे हैं, हम लोग इन लोगों को फॉलो करते हैं। चकी इज हियर. ओ भाई चकी आ गया, लेकिन कहां से आया है एक्चुअली किसी को पता है क्या? भाई मैं तो अपना चेस्ट कलेक्ट कर रहा हूँ। ओ अबे ओ शिट चॉप तू मर गया।
फ्रॉस्ट भाई मैं नहीं मरा, कोई और मरा है भाई।
अबे यार लेकिन गाइस अपन लोग मदद कर सकते हैं क्या? चलो मदद करते हैं यार, मेरे को दूसरों का नहीं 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 गलती कर दिया, गलती कर दिया मदद करके। भाई बचा ले चॉप प्लीज बचा ले भाई।
फ्रॉस्ट भाई आपने क्यों मदद किया? मैंने बोला था ना नहीं मदद करने के लिए।
अरे भाई गलती हो गई मेरे से, बचा ले, ये बगल में ही खड़ा है। प्लीज भाई तेरा हाथ जोड़ रहा हूँ मैं, तेरे को याद है पिछले राउंड में मैंने को दो दो बार बचाया है तेरे को।
फ्रॉस्ट भाई ठीक है, आ रहा हूँ, एक सेकंड एक सेकंड भाई रुक जाओ।
ओके ओके गाइस एक लड़की आ रही है, प्लीज मैडम। वो लड़की के पहले चॉप आ गया, let's go Chop for the victory. जल्दी भागो जल्दी भागो भाई जल्दी भागो। अबे अबे सीढ़ी, अबे सीढ़ी वहीं पे आ गई, लेके आ रहे, जल्दी निकल बे नूब।
फ्रॉस्ट भाई क्या घोचड़ू आदमी हो भाई, आप सीढ़ी पे गोल गोल घुमवा रहे हो, चलो यहाँ से निकलो।
ओ मैन ये किलर बहुत क्लोज है, जल्दी क्लासरूम में घुसो। क्या करूं क्या करूं क्या करूं, कहीं कोई छुपने की जगह नहीं है। शिट भाई एकदम बगल से जा रहा है गाइस, आई थिंक हम लोग पकड़े जाएंगे अगर हम लोगों की किस्मत खराब है। ओ अरे भाई मेरे को तो लगा चक्की अंदर आ गया। मैडम जी ऐसे डराया मत करो यार, थैंक्स आप मेरे को बचाने आ रही थी बट स्टिल। और यहाँ पर से पिकैक्स उठा लेते हैं। चॉप टू सेफ है ना?
फ्रॉस्ट भाई मैं तो सेफ हूँ, लेकिन पूरा मैप के सारे बच्चे धीरे धीरे मरते जा रहे हैं भाई।
अबे अपना हिम्मत मत हारियो भाई, हम लोग यहाँ पे बचेंगे चाहे कुछ भी हो जाए। मैं तो गाइस यहाँ पर रूम बदलने वाला हूँ, ठीक है, क्योंकि मेरे को ना लगता है कहीं से भी अगर चकी आ गया तो हम लोग दूसरे रूम में चल जाएंगे और फिर वापस इस रूम में आके निकल जाएंगे। अरे अवेंजर को भी मार दिया यार इन लोगों ने, कितने लोगों को मार रहा है यार ये चकी।
फ्रॉस्ट भाई लगता है ये बहुत प्रो प्रोफेशनल किलर है भाई।
अरे भाई प्रो एक ही वर्ड होता है, प्रोफेशनल एक ही वर्ड होता है, दो बार बोलने की जरूरत नहीं है। लेकिन लगता है कि अभी के लिए हम लोगों को यहाँ पे हाइड करना चाहिए। तो तेरा क्या सवाल है भाई, तेरे को क्या लगता है क्या करना चाहिए अपन लोग को?
फ्रॉस्ट भाई मैं भी सच बोलूं तो मैं भी छुपा ही हुआ हूँ, आप भी क्या कर रहे हो अंदर छुपे हो ना?
अरे छुपा तो हूँ, ये मैडम जी ऐसे खुले में घूम रही है, इनके लिए मेरे को बुरा लग रहा है। अबे ओए थोड़ा भी दिमाग है तो छुप जाओ यार।
फ्रॉस्ट भाई मेरे को लगता है अपन लोग मरने वाले हैं भाई, अगर आपके पास कोई आखिरी प्रेयर है तो भगवान को बोल दो, क्या पता दोबारा मौका मिले या ना मिले भाई।
अरे यार मेरे को भाई बस समोसा और चटनी खाने का मन था, लगता है यार वो भी सड़े हुए वार्डरोब के अंदर पूरा नहीं हो पाएगा। लॉकर, आई थिंक लॉकर इसको बोलते हैं, हाँ लॉकर के अंदर पूरा नहीं हो पाएगा। मैडम जी क्यों जा रही हो खुले में यार, ये लोग नहीं समझने वाले guys. Alright let's see, let's see कि अपन लोग किसी को स्पॉट कर पाते हैं क्या यहाँ पर। ओ भाई ओ भाई मैडम जी ऐसे ना खड़ा रहो, बहुत डर लग रहा है मेरे को। ओए चॉप तू इसमें क्या? अबे तू इसी के अंदर था।
फ्रॉस्ट भाई यार आप मेरे ही वाले लॉकर में क्यों आ गए भाई?
अबे एक मिनट बचा है भाई, थोड़ा देर शांत रहेगा तू। अरे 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 लाल कलर बहुत ज्यादा डार्क हो रहा है गाइस। देखो अगर वो सेकंड फ्लोर पे आ भी गया ना तो हम लोगों को नो वे इन हेल। अबे नहीं मैडम जी, मैडम जी बहुत गलत समय पर बाहर निकल गई। <laughs>
फ्रॉस्ट भाई हंसो मत, बेचारी मरी गई है अपन लोग के हाथों।
अरे भाई मेरे हाथों नहीं अपन लोग के सामने मरी है, मैंने थोड़ी मरवाया है उसको। ओके गाइस मेरा लिटरली लिटरली पसीना छूट रहा है अभी, इतना ज्यादा डर लग रहा है अपन लोग को, लेकिन हम लोगों को इस डर को अपने बीच में नहीं आने देना होगा। और मैं कोशिश करता हूँ कि उन मैडम जी को बचा लूं। देखो यार सर्वाइवर्स को हम लोगों को बचाना होगा। Exit opens in one minute, come on come on. मैं यहाँ पर खड़ा तो हूँ, अगर मेरे को स्पॉट हुआ ना मैं भाग रहा हूँ भाई, मैं सीधा भाग के उस वार्डरोब के अंदर चला जाऊंगा या लॉकर। मैं बार बार वार्डरोब बोल रहा हूँ, देखो डर की वजह से आपके मुंह से कुछ भी निकल जाता है।
फ्रॉस्ट भाई कैंप करने का कोई फायदा नहीं है, मैं बोल रहा हूँ अंदर आ जाओ।
ओके गाइस लगता है चॉप का अपन लोग को ऑर्डर फॉलो कर लेना चाहिए। आ जाओ भाई अंदर ही मैं छुप जाता हूँ। बस एक मिनट से भी कम समय बचा है गाइस, अपन लोग निकलने ही वाले हैं। कम ऑन, अगर किस्मत ने साथ दे दिया तो चॉप और मैं दोनों ही बच जाएंगे। अगर ऐसा होता है तो लाइक आप लोगों को करना ही होगा और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी जड़ देना यार साथ ही साथ। और गाइस अंदर से ज्यादा कुछ दिखाई तो नहीं दे रहा है मेरे को, लेकिन मैं कोशिश अपनी पूरी कर रहा हूँ कि मैं यहाँ पर अपने सारे सेंसेस को चौकन्ना रख सकूं। और अगर मॉन्स्टर आ गया गाइस तो हम लोग अपना सिक्स सेंस का इस्तेमाल करके यहाँ से तुरंत रफू चक्कर हो जाएंगे।
फ्रॉस्ट भाई बातें तो बड़ी अच्छी कर लेते हो, लेकिन अभी मॉन्स्टर आएगा तो मार भी देना उसको।
अच्छा हाँ, उसको मारने का कोई तरीका है क्या? मैंने आज तक यार दिमाग नहीं लगाया इस चीज के ऊपर, लेकिन गाइस आई थिंक कोई तरीका होगा उसको मारने का।
फ्रॉस्ट भाई अगर होगा भी तो अपन लोग के पास टाइम बहुत कम है। एग्जिट खुल गया भाई।
ओ लेट्स गो। अरे भाई लाल लाल लाल, बहुत लाल हो गया
भाई, भाई बहुत लाल हो गया ये चीजें। अपन लोग को निकलना चाहिए क्या? क्या क्या हटाओ भाई, अगर मैं अभी नहीं निकला गाइस तो कभी नहीं निकल पाऊंगा। So let's go let's go let's go let's go let's go. भाई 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 प्लीज अगर चकी है पीछे तो अपन लोग अब पीछे मुड़ के नहीं देखेंगे।
एक्चुअली मैं एग्जिट के पास एक बार देखना चाहूंगा। ऑलराइट चकी, ओके चकी हम लोगों के पीछे नहीं था गाइस। और चॉप तूने पार कर लिया?
फ्रॉस्ट भाई मैंने तो कर लिया, आप किया कि नहीं?
अरे भाई मैंने भी कर लिया, लेट्स गो। एक और बार गाइस हम दोनों ने यहाँ पर पार कर लिया है और इसीलिए बोलता हूँ भाई हम लोग प्रो लोग हैं। और अब ये बेचारा चकी कितना अपसेट है यार।
फ्रॉस्ट भाई अगर चक्की के लिए इतना ही बुरा लग रहा है तो जाओ भाई, अभी भी मौका है, उससे जाकर गले मिल लो।
अरे नहीं मिलना भाई यार, क्या आदमी है, मॉन्स्टर से क्यों मिलूंगा मैं? गाइस बेचारे चक्की के यहाँ पर यार बहुत बुरी तरीका से विक्ट्री नहीं, आई मीन लॉस हो चुका है ऑब्वियसली। इसने एक दो बंदों को मारा है लेकिन आई डोंट थिंक गेम जीतने के लिए इतना काफी है। और चलो देखते हैं दूसरा बंदा कौन है। अबे अबे एक बंदा अभी भी बचा हुआ है, जल्दी भाग जल्दी भाग। <laughs> आई डोंट थिंक ये पहुंच पाएगा ब्रो। अरे यार ये कितना बदकिस्मत आदमी, इसको तो मैंने राउंड के स्टार्टिंग में भी देखा था। Alright guys I think इस वीडियो के लिए इतना ही। थैंक्स फॉर वाचिंग, मिलता हूं अगली वीडियो में and yeah until then stay frosty.